श्री गणेशाय नमः। आज हम बात करेंगे आपके बच्चों के बारे में। अगर आपके बच्चे बहुत बीमार रहते हैं तो करें यहाँ विशेष उपाय। सर्वप्रथम बात करते हैं बच्चे बीमार क्यों होते हैं। बच्चे बीमार क्यों होते हैं तो मैं यहाँ पे लिखा है, इस बात को समझें। एक तो बच्चे तब बीमार होते हैं जब प्रकृति के वातावरण के परिवर्तन होने के कारण बच्चे बीमार होते हैं। प्रकृति वातावरण चेंज होता है, जैसे कि कभी सर्दी आ जाती है, कभी गर्मी आ जाती है, मौसम मौसम परिवर्तन होता है, तब जाके बच्चे बीमार होते हैं। तो यहाँ वीडियो पूरी देखें, यहाँ विशेष उपाय ज़रूर करें। इस उपाय को करने से आपके बच्चे बीमार कम होंगे। वीडियो पूरी देखें, आपको अच्छी लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करना। तो मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है, अगर परिवर्तन के कारण बच्चे बीमार हो रहे हैं तो आप डॉक्टर साहब की सलाह लें, परहेज करें, दवाई खाए। ठीक है, हम भी बीमार होते हैं तो हम डॉक्टर साहब के पास जाते हैं, अपने बच्चों बच्चे बीमार होते बच्चों को भी लेके जाते हैं। तो आपने डॉक्टर साहब की सलाह लेनी है। परंतु आप लगातार आपका बच्चा बीमार होता है, जैसे आप डॉक्टर साहब के पास गए, आपने दो या तीन दिन की दवाई बच्चों को खिलाए, फिर अगले दिन बच्चा बीमार हो गया, फिर दवाई लेके गए, फिर बच्चा बीमार हो गया, तो ज़्यादा ही दवाएं नहीं खिलानी चाहिए बच्चे को। ठीक है, तो आपने साथ में डॉक्टर साहब की सलाह लेनी है, साथ में आपने विशेष उपाय करने हैं। आपने उपाय का इस उपाय को करने से बच्चा स्वस्थ रहेगा, आपके घर में सुख शांति भी रहेगी। तो आपने क्या करना है, बच्चे की जन्म कुंडली दिखानी है, जन्म पत्रिका, क्योंकि जन्म पत्रिका जरूर दिखानी है। अगर आपके बच्चे की जन्म कुंडली में चंद्रमा ग्रह कमजोर है, नीच राशि में बैठे हैं, अस्त हो रखे हैं, चंद्रमा क्या है, हमारे प्रत्यक्ष देवता है। हर धर्मों में चंद्रमा को चंद्रमा की पूजा करते हैं सभी। तो चंद्रमा क्या है, अगर कमजोर है तो आपके बच्चों को जैसे सर्दी, जुकाम, खांसी, बुखार सब रहेगा। वही बात करेंगे, अगर बच्चे पे राहु की महादशा चल रही हो या केतु ग्रह की महादशा चल रही हो या शनि ग्रह की महादशा चल रही हो, तब भी आपका बच्चा बीमार रहेगा, अनेकों प्रकार के कष्ट आएंगे। ठीक है, तो चंद्रमा क्या है, पाँच साल तक बच्चों पर बहुत ज़्यादा प्रभाव डालते हैं। उसके बाद भी पैंतीस प्रतिशत जन्म पत्रिका में चंद्रमा शुभ या अशुभ फल देते हैं। अगर आपके बच्चे की जन्म पत्रिका में चंद्रमा कमजोर है तो आप समझ सकते हो सौ परसेंट में पैंतीस प्रतिशत चंद्रमा कमजोर कर देते हैं मनुष्य को।
यहाँ पे आपने विशेष उपाय ज़रूर करने हैं। इस उपाय को करने से आपको लाभ ही प्राप्त होगा। आपने क्या करना है, भगवान शिव के 21 व्रत रखने हैं, यानी कि सोमवार के 21 व्रत रखने हैं। संकल्प करके और शिवलिंग में जल चढ़ाने से सर्दी, जुकाम, बुखार दूर होता है। ये साक्षात प्रमाण है। सर्दी, जुकाम, बुखार दूर होता है, ठीक है। बच्चे का जैसे जन्म दिवस, यानी कि आजकल जन्म हैप्पी बर्थडे बोलते हैं, ठीक है। तो जन्म दिवस में, जन्मदिन में बच्चों के ग्रह पूजाइए, इससे बहुत ज़्यादा लाभ प्राप्त होगा। उस दिन आप भगवान श्री सत्यनारायण जी की कथा करा सकते हो, ग्रह पूजाओ, उससे आपके घर में सुख शांति धन आएगा। बच्चा भी, बच्चे की आयु भी लंबी होगी और बच्चा स्वस्थ रहेगा आपका। अभी मैंने एक जन्म पत्री देखी तो बच्चा बहुत बीमार रहता है, बहुत इलाज होता है उसका, ठीक है। अब बच्चा बीमार है तो माता पिता भी बीमार है, क्योंकि बीमार रहते हैं, क्योंकि संतान ही सबसे बड़ा धन है। उन्हें भी बहुत ज़्यादा चिंता रहती है अपने बच्चों के बारे में। तो मैंने जन्म पत्री देखी, मैंने उन्हें बताया, मैंने कि बच्चों का ग्रह पूजा करो, जितना हो सकता है बच्चों के हाथों से दान कराओ, गरीब लोग को दान करवाओ, ब्राह्मणों को दान करवाओ, जितना हो सकता है। तो बोलते हैं कि पंडित जी तो पैसे तो है ही नहीं है, और बच्चे के जन्मदिन बर्थडे में एक एक लाख रुपए खर्च कर रहे हैं, तो तब कहाँ से आ रहा है एक एक लाख रुपए खर्च, तब कहाँ से आ रहा है धन। तो यह कलयुग है, ऐसा नहीं कि उनकी गलती है, प्रभाव पड़ रहा है, ठीक है, कलयुग का। तो बच्चों का ग्रह जरूर पूजाइए, इससे बहुत ज़्यादा अच्छा लाभ प्राप्त होगा। बच्चों के हाथ से दान कराए, जितना हो सकता है, गरीब लोग हो गए, ब्राह्मण हो गए, जो आपको लगता है कि यहाँ पर दान, मंदिरों में दान कर सकते हो। कभी बच्चों के हाथ से शुक्रवार के दिन बर्तन दान करवा दिए, कभी रविवार के दिन तांबे का लोटा दान करवा दिया, शुक्रवार के दिन एक बाल्टी दान करवा दी स्टील की। तो ऐसा करने से बहुत ज़्यादा लाभ प्राप्त हो गए, बच्चा बच्चा स्वस्थ रहेगा। जब आप कर्म करोगे, जब आपने उपाय कर रहे हो, जब आप दान कर रहे हो, तो भगवान से आप मांग मांग सकते हो कि हम तो इतना दान करते हैं, इतना हम कर्म कर रहे हैं। जब आप कर्म ही नहीं करोगे, दान ही नहीं करोगे, तो भगवान से कहाँ से मांगोगे? भगवान क्यों देगा? पहले भगवान उसको देगा जो कर्म कर रहा है, जो उपाय कर रहा है, जो दान कर रहा है, उसको देगा। पहले नंबर तो उनका है, हमारा तो तब है नंबर। तो इस बात का विशेष ध्यान रखें।